है फ्रेंड्स मैं अमीत आप सभी का मैलेश्टेडिंग डाट कॉम के इस यूट्यूब चैनल पर और फिर एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूं यहां हम हरोजी ट्रेडिंग रिलेटेड काफी अलगलग टॉपिक्स पर बहुत सारी डिसकेशन करते हैं आज भी हम और एक ऐसे इंट्रेस्टिंग टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो आपको ट्रेडिंग करते समय हमेशा याद रखनी होगी आज का हमारा सवाल पूछा है सोहम ने और वो पूछते हैं हाया मैं मार्केट में बिल्कुल नहीं हूं और आपके वीडियो देखके सीक रहा हूं क्या आप मुझे ये बता सकते हो कि एक सक्सेस्फुल ट्रेडर बनने के लिए मुझे क्या करना होगा देखो एक सक्सेस्फुल ट्रेडर बनने के लिए हमें दो चीजों पर ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है एक तो है मेंटल आटिट्यूड और दूसरी चीज है अपनी ट्रेडिंग स्टाइल आपने ये नहीं बताया है कि आप अपने ट्रेडिंग के लिए कौन से टेकनिक का इस्तमाल करते हों तो यहाँ पर मैं ये अजूम करता हूं कि आपके पास अपनी एक टेकनिक है देखो ये बिल्कुल जरूरी नहीं है कि आप कौनसी टेकनिक का यूज करते हो बस उसका होना बहुत जरूरी है जब हम ट्रेडिंग से लगादार बैक टूबैक प्रॉफि अच्छे से समझ जाओ ठीक है सबसे पहले तो हमें ये समझना होगा कि रिपेटेटिव बेहावियर इस फ्यूर्टू सक्सेश और फैल्यू है मतलब कोई एक चीज अगर हम लगातार करते रहे तो अपनी ब्रेन में वह सारे एक्शन एक कंप्यूटर प्रोग्राम की तरह हो जाते हैं और फिर धीरे धीरे हमें उस चीज की इतनी आदत हो जाती है कि वह करने के लिए हमें बहुत सोचना नहीं पड़ता याद करो जब हम पहली बार जब साइकल सीखने जाते थे तो हमें बहुत सारी चीजों पर जैसे कि पेडल मारना ब्रेक लगाना टरन लेना ब अगर आपको एक सक्सेस्फुल ट्रेडर बनना है तो फिर स्टॉक सेलेक्शन ट्रेड एग्जेकेशन बस कुछ ऐसी चीजों को प्रोग्राम की तरह अपने दिमाग में फिट कर दो आपको आपके टेकनिक पे कुछ इस तरह से मास्टरी हासिल करनी होगी कि अगला ट्रेट जब आप लोगी तब आपको जादा सोचना ना पड़े दूसरी बात तो यह है कि ट्रेडिंग को हमें इमोशन से बिल्कुल दूर रखना है इन शॉर्ट हमें इमोशन लेस होना होगा हमें अपने फियर एंड ग्रीड जैसे बैसिक नैचरल इमोशन को काबू करना होगा अल्टिमेटली ये तो सिर्फ बाते हैं और मार्केट में बातों के पैसे नहीं बनते तो इसलिए अब हम सीधा आपने ट्रेड्स की तरफ चलते हैं ताकि यही सारी बाते मैं आपको प्राक्तिकली बता सकूँ लेकिन अगर आप यहाँ पर पहली बार आए हो तो यह मैं चाहता हूँ कि आप ये वाले वीडियो यहीं पॉट्स करें और मेरी पाच इंडिकेटर वाली वीडियो और इंट्राडे स्टरडेजी वाली वीडियो दोनो देख लें ताकि आपको बाकी बची वीडियो आसान इसे समझा जाए इन दोनों वीडियो के लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी चलो अब हम आगे बढ़ते हैं और यह मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने वो दोनों वीडियो देख ली है आज हम टोटल तीन ट्रेज को देखने वा ही है यह इसके अप्ट्रेंड में होने की सबसे बेड़ी साइन है यह ऐसे अप्ट्रेंडिंग स्टॉक काफी अग्रासिफ होते हैं लेकिन हमें कोई भी जलबाजी नहीं करनी है हमें स्टॉक में थोड़ी सी गिरावट का मतलब वीकनेस का इंतेजार करना होगा और अगर यहां पर price को bounce में चुका है तो इस बार भी जब price इस trendline को touch करेगी तो यह level price के support का काम करती है दोस्तों अगर हमें market से पैसे बनाने हैं तो हमें एक दिन पहले ही ऐसे stock को select करने हैं जिनके दूसरे दिन profit में रहने के chance काफी ज़ादा है अगर आपने मेरे बाकी सारे वीडियोज भी देख लिए हैं तो आप यह जानते होंगे कि मैं एक ही technique को बार बार use करता हूँ इसी तरह से आप अपनी एक ही technique को जरूर नहीं कि ये technique हो पर जो भी technique आप use कर रहे हो उसे बार बार use करने से अपने आप ही वो आपकी habit बन जाती है जब हम price को बिलकुल यहाँ पे नीचे गिरते हुए देखते हैं तो naturally हमारे अंदर emotions आ जाते हैं यार price तो गिर रहा है buy करने के बाद और गिर गई तो क्या यहाँ पे buy करना ठीक रहेगा कि थोड़ा मैं और रुकू दोस्तो fear, grade, doubts यह तो obvious emotion होते हैं लेकिन अगर हम अपने ट्रेडिंग के rules को ही follow करते हुए अपने emotions को बिलकुल दूर रखकर एकदम emotionless rate में ट्रेडिंग करना चालू कर देंगे तो हमारी ट्रेडिंग एक अलगी level पर पहुँच जा दिया है और फिर जैसे जैसे हमारी ट्रेडिंग professional हो जाएगी हमारा confidence बढ़ते जाएगा बस यह इतनी सिंपल बात है चलो अब हम इस stock के दूसरे दिन के पाच मिनिट के चार्च को देखते हैं देखो market बिलकुल यहाँ पे open हुआ है हमेशा की तरह हम शुरू के आधा पॉना घंट तक वेट करेंगे इस time में हम price के कुछ special setups को watch करते हैं बिलकुल यहाँ पे है हमारा range है और यहाँ पे है हमारा range low जो कि हमारा stop loss भी है फिर जैसे ही price ने इस range high को ऊपर की तरफ cross कर लिया मेरी entry order execute हो गई फिर आप देख सकते हो कि कि किस तरह price ने एक जबरदस move दी है यहाँ पे हम अपने stop loss को ट्रेल करते हैं ताकि हम ऐसे massive move को उसके enterprise कर पाए सी यह सिर्फ और सिर्फ practice की बात है जो आगे जाकर आपकी habit बन जाती है यहाँ emotion का कोई काम नहीं होता हम सिर्फ market के best opportunities को pick कर रहे हैं और यह इतना simple होता है कि यह आप भी आसानी से कर सकते हो अगर आपक को इस वीडियो के नीचे description box में मिल जाएंगे चलो अब हम अपने दूसरे stock की तरह बढ़ते हैं यह जो stock आप देख रहे हो वो है M&M finance का 30 minute का chart see same thing price 100 simple moving average के उपर stochastics भी उसके 20 के level पर इस lows को छूकर आगे बढ़ते हुए trend line यह सारे indicators जब एक direction की तरह point करते हैं तो यह वा 5 minute के chart पर आदे पौने घंटे में अपने special setups को भी देखते हैं तो हमारा काम बस discipline के साथ trade को execute करना होता है बाकी सब market पे छोड़ दो है ना simple चलो अब हम अपना आखरी trade देख लेते हैं जो है swing trading का जो chart आप यहां देख रहे हो वो है yes bank का daily chart अभी तो आप भी बस देखते ही बता सकते हो कि यह stock यहां पर uptrend में है stochastics भी उसके oversold reason में है मतलब उसके 20 के level पर है price को उसके moving average का भी support है see हमने क्या किया कि एक तो quality stock select कर दिया फिर उसमे trend को identify कर लिया फिर जैसे ही price अपने रटे रटाए setups को break कर देती है हमें entry लेनी है और discipline के साथ profit book करके हमें बाहर भ करनी है कि profit book करते time हमें अपने greed को भी control करना है दोस्तों market से पैसा बनाना कोई बड़ी बात नहीं हमें एक ही चीज हर बार over and over repeat करते रहना है और वह भी एकदम emotionless statement तो ही हमारा confidence और account में profits दोनों के दोनों ही धीरे-धीरे speed पकड़ने लेंगे ज्यादा ने रोज थोड़ा time निकाल कर आपको अपने stock के charts को study करने होंगे लेकिन अगर आप रोज रोज time नहीं निकाल पा रहे हो तो आपके लिए मेरे एक छोटी सी service है जिसमें monthly सिर्फ 100 रुपय में आपको मेरी swing trading की stock की एक wash list भी मिल सकती है उसमें वो सभी stock होंगे जो अपने breakout पे हैं और उसके price और target price भी मिल जाएगी सिर्फ इतना ही नहीं पर अगर आप intraday trading में भी interest रखते हो और करना चाहते हो तो market time में आपको मेरे live updates में मिलते रहेंगे जो study मैं करता हूं उसे आपके साथ share भी करता हूं इसके लिए आपको सुबा 9 बजे के करीब website पर login होना है अगर आप interested हो त और अगर आप अभी register करोगे तो believe we बाकी members की तरह भी आप कल के breakouts मिसने करोगे तो मिलता है कल कुछ और profitable trades के साथ so thank you guys for lots of support and comments अगर आप यहाँ पहली बार आए हो और आपने अभी तक subscribe नहीं किया है तो please subscribe कीजिए subscribe करने के link भी आपको निचे description box में मिल जाएगी यहाँ हम हड़ोज एक सवाल लेकिशी solve करने की पूरी कोशिश करते हैं बहुत सारे ideas, tips and suggestions share होती है so again thank you guys for being part of our wonderful community subscribe comment and I'll see you tomorrow goodbye and take care